Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइज आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने 90 प्लस मार्क्स कैसे स्कोर कर सकते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो है ना वो डीमोटिवेटेड रहते हैं कि हमारे तो 90 प्लस आएंगे ही नहीं, बहुत मुश्किल है Accounts, Accounts तो हमसे होती ही नहीं है। सो गाइज वो अब बहाने नहीं चलेंगे, आप 90 प्लस स्कोर कर सकते हो, चाहे आप class 11 में हो या 12th में हो। लेकिन स्कोर करने के लिए आपको कुछ स्ट्रेटेजी अपनानी पड़ती है, रट्टाफिकेशन नहीं चलेगा गाइज, स्ट्रेटेजी अपनानी पड़ेगी और वो क्या रहने वाली है वो आज हम सीखेंगे। तो आप फुल मार्क्स यानी कि 100 आउट ऑफ 100 भी ला सकते हो, बट 90 प्लस तो 100% स्कोर करोगे, बट कैसे, तो उसे हम 3 स्टेप्स की अपनी स्ट्रेटेजी के थ्रू समझेंगे। अगर आप इसे अडॉप्ट करोगे गाइज 110% आपके फुल मार्क्स आएंगे। तो सबसे पहले आपको करना क्या होता है, स्टार्ट स्टडी नाउ, यानी कि अगर आप Accounts जैसे सब्जेक्ट को, जो कि एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, कंसेप्ट की नॉलेज देता है, बहुत सारे कंसेप्ट हमारी एक बुक में होते हैं, अगर आप उसे आने वाले समय पर छोड़ दोगे तो Accounts नहीं हो पाएगा, आप स्कोर नहीं कर पाओगे। तो आपका फर्स्ट जो गाइस स्टेप रहता है स्टडी नाउ या स्टार्ट फ्रॉम नाउ, यानी कि आज से स्टार्ट करो पढ़ना। जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो तब से स्टार्ट कर दो कि भाई हमें Accounts पढ़नी है और इसमें अपना टाइम डिवोट करना है। अगर आप ये सोच रहे हो कि 10 मिनट या 15 मिनट पढ़ लिया इनफ है, नहीं गाइज, मिनिमम 1 आवर आपकी Accounts मांगती है, मिनिमम 1 आवर बोला है मैंने उस सब्जेक्ट, उस कंसेप्ट को समझने के और उसकी प्रैक्टिस के लिए। सबसे पहले आज से पढ़ाई स्टार्ट करनी है, टाइम टेबल बनाओ, अपना टाइम डिवोट करो कि 1 घंटा अगर आपने फिक्स किया है, 1.5 घंटा फिक्स किया है, दो, उसके लिए सीरियस हो जाओ, पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप क्या है गाइस, जब आप अपने Accounts स्टार्ट कर दोगे तो अब आपको सबसे पहले अपनी कंप्लीट करनी है बुक, यानी कि कितनी बुक्स आप टेंथ, टेंथ में जब पढ़ते हो मैथ्स तो आपको आर डी शर्मा भी कराई जाती है, आपको यूला एक सैम्पल पेपर भी कराया जाता है, इसके अलावा ना जाने कितने सैम्पल पेपर कराए जाते हैं और बोला जाता है जितने सैम्पल पेपर करोगे उतने ज़्यादा मार्क्स आएंगे। सो गाइज वो चीज़ इलेवन ट्वेल्थ में नहीं चलती, बिल्कुल नहीं चलेगी। अगर आप ये सोचो मैं ये सैम्पल पेपर कर लूँ, टी एस भी कर लूँ, मैं डी के गोयल भी कर लूँ, इसके अलावा और भी ऑथर्स कर लूँ, नहीं होगा। आप एक बुक करो लेकिन कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ करो, उसके सारे अनसॉल्व क्वेश्चन से लेके एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स गाइस खासकर मैं बोलूँगी एग्जाम्पल्स बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं, यानी कि आपको सारे एग्जाम्पल्स करने हैं प्लस अनसॉल्व क्वेश्चन।
ठीक है। सो जब आप एक बुक कंप्लीट कर लोगे, उसकी कंसेप्ट की नॉलेज ले लोगे, तब जाकर आपको सैम्पल पेपर या कुछ चीज़ें अदर देखनी है। लेकिन अगर आपकी बुक कंप्लीट नहीं हुई और आप चार बुक्स में लगे हो, मार्क्स नहीं आ पाएंगे, because you are not gaining conceptual knowledge. आपको पहले अपनी एक बुक की कंसेप्चुअल नॉलेज लेनी है, यानी कि उसको पढ़ना है, ये क्या कह रहा है टॉपिक, हमें ये सीखना है, ठीक है। ये हो गया गाइस हमारा दूसरा स्टेप, यानी कि आपको फर्स्ट एक ही चीज़ पर टिके रहना है, दूसरा स्टेप कहते हैं। थर्ड जो स्टेप है गाइस, ये होता है आपके एग्जाम प्रिपरेशन के लिए। इसमें हमें टाइम मैनेजमेंट करने की ज़रूरत होती है। Accounts में अक्सर कहा जाता है गाइस कि अगर आपने बहुत सारे प्रैक्टिस करी है, सब कुछ बहुत ज़्यादा किया है, लेकिन फिर भी मार्क्स नहीं आते, क्योंकि हम लोग प्रैक्टिस तो बहुत ज़्यादा करते हैं बट टाइम को कंसिडर नहीं करते। अभी जैसे आप लोगों का एमसीक्यूज़ का एग्ज़ाम है, यानी कि आपका जो भी पेपर आएगा वो एमसीक्यूज़ में आने वाला है, राइट। तो आप लोग खुश भी हो काफ़ी ज़्यादा और कई स्टूडेंट्स नहीं भी खुश, लेकिन एमसीक्यूज़ के लिए भी गाइस एक पर्टिकुलर टाइम आपको दिया जाता है कि इतने टाइम में आपको सॉल्व करना है। तो जब आप टाइम मैनेज करोगे, यानी कि अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त आपको आपका फ़ोन में टाइमर ज़रूर लगाना है या घड़ी देखते रहना है कि भाई मुझे इतने टाइम लिमिट में ये क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाना है। इनिशियली जब आप कोई क्वेश्चन करते हो तो आपको ज़्यादा समय लगता है, जब आप चार से पाँच क्वेश्चन उस टॉपिक के कर लेते हो तो आपका टाइम रिड्यूस होता जाता है। इस तरीके से गाइज एमसीक्यूज़ भी जो कि आपका वन मार्क का आता है वो हमें दो मिनट के अंदर सॉल्व करना होता है। सो, आपको ये ट्राई करना है कि मेरे को जो एमसीक्यूज़ आने वाले एग्जाम्स में जिस तरीके के आने वाले हैं वो हमें टाइम को देखते हुए प्रैक्टिस करनी है। अगर आप हज़ार एमसीक्यूज़ दो दिन में निपटा देते हो और टाइम नहीं देख रहे हो तो बेकार है, लेकिन अगर आप एक दिन में सौ एमसीक्यूज़ अटेम्प्ट करते हो बट टाइमली अटेम्प्ट कर रहे हो तो वो आपको फ्रूटफुल रहेगा, इफेक्टिव रहेगा, आप अपना पेपर टाइमली कंप्लीट कर पाओगे एंड तभी आप ये 90 प्लस स्कोरर की लिस्ट में आ पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ क्या करनी है, पढ़ाई आज से स्टार्ट करनी है। दूसरी चीज़ गाइस, आपको एक जगह पर टिके रहकर उसे अच्छी तरीके से करना है, यानी कि first complete your book. Third guys, आपको टाइम मैनेजमेंट के साथ पढ़ाई करनी है। आप कुछ भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, घड़ी रखो अपने साथ और उसके हिसाब से अगर वो क्वेश्चन थ्री मार्क्स में आता है तो उसके लिए आपको डबल टाइम अलॉट किया जाता है, यानी कि छः मिनट। अगर कोई क्वेश्चन फोर मार्क्स में आता है तो उसके लिए एट मिनट, बट इस समय पर एमसीक्यूज है, एक मार्क्स का ही एमसीक्यू आता है तो उसके लिए दो मिनट दिए जाते हैं आपको, ठीक है। तो इस तरीके से आपको गाइस अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, Accounts की तैयारी स्टार्टिंग से ऐसे करनी है, तभी आप इस लिस्ट में आ पाओगे, वरना फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी में रहोगे। तो हमें यहाँ तक आने के लिए और इससे आगे बढ़ने के लिए अपनी स्ट्रैटेजी कुछ इस तरीके से करनी है, तभी हम स्कोर कर पाएंगे। सो गाइज आई होप ये मेरी नॉलेज आपके थोड़े काम आए और थोड़े नहीं बहुत काम आए। और अगर गाइज आपकी कोई भी क्वेरी है आप इंस्टाग्राम पर मेरे साथ पूछ सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं, मेरी आईडी है tabita massey, या फिर youtube पे कमेंट के थ्रू। Thank you.